घायल हुआ तो क्या हुआ, जान अभी बाकी है, ज़िंदगी जीने के अरमान अभी बाकी हैं। मैं उनमें से नहीं जो टूट कर बिखर जाते हैं, मुझमें हौसला है और मेरे हौसले की उड़ान अभी बाकी है। Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों आज है 11 दिसंबर और स्टार्ट करते हैं आज current affairs. उससे पहले दोस्तों चैनल को Subscribe जरूर कर लीजिए, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपको डेली मॉर्निंग में इसी तरह current affairs की वीडियोस मिलती रहे। यदि इस वीडियो से आपको दोस्तों थोड़ी सी हेल्प मिली, इस वीडियो को लाइक करके प्लीज़ मोटिवेट जरूर करें और इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ जल्दी से शेयर कर दीजिए जो भी आपके फ्रेंड्स गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी करें, ताकि सभी की हेल्प हो सके। ठीक है, और मैं डेली कहता हूं दोस्तों, आप Daily current affairs की वीडियो जरूर देखा करिए, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आजकल हर गवर्नमेंट एग्जाम में current affairs का वेटेज बहुत बढ़ गया है तो और ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो आपको बहुत ध्यान से देखना होगा। ठीक है, लास्ट में क्वेश्चन भी पूछता हूँ, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। चलिए फटाफट स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, खेलो इंडिया यूथ गेम्स का दूसरा संस्करण किस शहर में आयोजित किया जाएगा? दोस्तों खेलो इंडिया यूथ गेम्स का दूसरा संस्करण आयोजित किया जाएगा पुणे में। ठीक है, ऑप्शन सी। आपको बता दें कि दोस्तों कॉलेजों और यूनिवर्सिटीज़ के छात्रों को भी इन खेलों में भाग लेने की अनुमति दी जाएगी। इसमें टेनिस और टेबल टेनिस भी खेलों में 2019 संस्करण का हिस्सा होंगे। और आपको बता दें कि खेलो इंडिया गेम्स का पहला संस्करण जनवरी 2018 में दिल्ली में आयोजित किया गया था। तो याद रखिएगा, पहला संस्करण 2018 में दिल्ली में आयोजित किया गया था और ये अभी 2019 का जनवरी 2019 में पुणे में आयोजित किया जाएगा। ठीक है, और यह है दोस्तों खेलो इंडिया गेम्स युवा मामलों एवं खेल मंत्रालय द्वारा आयोजित किए जाते हैं। ठीक है, युवा मामलों और खेल मंत्रालय द्वारा। तो याद रखिएगा, खेलो इंडिया यूथ गेम्स का दूसरा संस्करण किस शहर में आयोजित किया जाएगा? पुणे में। ठीक है, महाराष्ट्र में। क्वेश्चन सेकंड है, 10 से 11 दिसंबर 2018 तक सतत जल प्रबंधन पर पहला अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन किस शहर में आयोजित किया जा रहा है? मोहाली में। ठीक है, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, मोहाली में 10 से 11 दिसंबर 2018 तक सतत जल प्रबंधन पर पहला अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन आयोजित किया जा रहा है। दोस्तों आपको बता दें कि यह सम्मेलन भाखड़ा ब्यास प्रबंधन बोर्ड द्वारा आयोजित किया जा रहा है। इस सम्मेलन का उद्देश्य है दोस्तों जल प्रबंधन के लिए सतत नीतियों को बढ़ावा देना और पानी से संबंधित समस्याओं के बारे में जागरूकता पैदा करना। ठीक है, तो ये दिसंबर 10 से 11 दिसंबर तक सतत जल प्रबंधन पर पहला इंटरनेशनल सम्मेलन किस शहर में आयोजित किया जा रहा है? मोहाली में। क्वेश्चन थर्ड है दोस्तों, उससे पहले आप हमारे Facebook page को जरूर लाइक कर लीजिए, Online Study Point सर्च करके। मैं वहाँ पे daily hand written notes upload करता हूँ। इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको फेसबुक पेज का लिंक मिल जाएगा, या फिर आप अपने फेसबुक एप्लीकेशन से Online Study Point सर्च करके भी फॉलो कर सकते हैं। दिसंबर 2018 में भारत किस देश के साथ संयुक्त सैन्य अभ्यास एविएंद्रा 2018 आयोजित करेगा? तो करेगा दोस्तों रूस के साथ। ठीक है, ऑप्शन बी। देखिए दोस्तों, भारतीय वायुसेना और रूसी संघ एरोस्पेस फोर्स वायुसेना केंद्र जो है जोधपुर में 10 से 21 दिसंबर 2018 तक एविएंद्रा 2018 अभ्यास आयोजित करेंगे। ठीक है, और ये पहला जो अभ्यास है दोस्तों 2014 में आयोजित किया गया था। इसका उद्देश्य क्या है? आतंकवाद विरोधी अभियानों पर केंद्रित रहेगा ये।
और ये एक अनूठा अभ्यास है जिसमें आपको बता दें कि रूसी संघ air force air air space force अपनी वायु परिसंपत्तियों का उपयोग नहीं करेगा, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा रूस के साथ। क्वेश्चन नंबर फोर्थ है दोस्तों, भारतीय नौसेना और रूसी संघ नेवी समुद्र, समुद्री अभ्यास इंद्र नौसेना दो अठारह किस स्थान पर आयोजित किया जाएगा? तो किया जाएगा विशाखापट्टनम में, ठीक है, विशाखापट्टनम में। ये 9 से 16 दिसंबर तक समुद्री अभ्यास है इंद्र नौसेना, भारतीय नौसेना और रूसी संघ नौसेना के मध्य, ठीक है, विशाखापट्टनम में आयोजित किया जाएगा। इसका उद्देश्य क्या है? दोनों नौसेनाओं के बीच अंतःक्रियाशीलता बढ़ाना और समुद्री सुरक्षा संचालन के लिए सामान्य समझ और प्रतिक्रियाओं को विकसित करना। और यह दोस्तों जो पहला इंद्र नौसेना अभ्यास है, इंद्र नौसेना अभ्यास 2003 में आयोजित किया गया था। कब? 2003 में, ठीक है। तो याद रखिएगा, भारतीय नौसेना और रूसी संघ नेवी समुद्री अभ्यास इंद्र नौसेना दो अठारह किस स्थान पर आयोजित किया जाएगा? विशाखापत्तनम में, ठीक है, ऑप्शन सी। निम्नलिखित में से किसने 8 दिसंबर 2018 को प्रतिष्ठित मिस वर्ल्ड 2018 का ताज जीता है? तो जीता दोस्तों वेनेसा पोस्ट डी लियोन, ठीक है, ऑप्शन ए करेक्ट है। ये आपको बता दें वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसको जरूर याद रखिएगा, आगामी एग्जाम से हंड्रेड परसेंट पूछा जाने वाला है, ठीक है। तो ये कंट्री याद रखिएगा, ये जो वेनेसा पोस्ट डी लियोन है मेक्सिको की हैं, इन्होंने 8 दिसंबर को प्रतिष्ठित मिस वर्ल्ड दो अठारह का ताज जीत लिया है, ठीक है। आपको बता दें वह है माइग्रेट्स एन एल कैमिनो के लिए एक स्वयंसेवक हैं और एक बालिका पुनर्वास केंद्र के निदेशक मंडल में है, ठीक है। इसमें जो रनर अप थी दोस्तों थाईलैंड की निकोलस पिचपा लिम सनुकन थी, ये रनर अप थी, ठीक है, थाईलैंड की निकोलिन पिचपा, ठीक है। आपको बता दें दोस्तों कि miss Belarus Maria Vasilevich, miss Jamaica Khadija Robinson और मिस युगांडा क्वीन अभिन्यायो भी अंतिम पांच में शामिल थी, ठीक है। तो यहाँ पे आपको बस ये जरूर याद रखना है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। निम्नलिखित में से किसने 8 दिसंबर दो अठारह को प्रतिष्ठित मिस वर्ल्ड दो अठारह का ताज जीता है? तो मैक्सिको की वेनेसा पोन्स डी लियोन और रनर अप याद रखिएगा थाईलैंड की निकोलस पिचपा, ठीक है, ये थी रनर अप, ठीक है। तो याद रखिएगा, बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। दिसंबर दो अठारह में मिस्टर सुप्रानेशनल दो अठारह का खिताब जीतने वाले पहले एशियाई भारतीय कौन बन गए हैं? प्रथमेश मौलिगंकर, ठीक है, ऑप्शन बी। ये गोवा के हैं प्रथमेश मौलिगंकर। इन्होंने 9 दिसंबर को मिस्टर सुप्रानेशनल दो अठारह खिताब जीतने वाले पहले एशियाई भारतीय बन गए हैं, ठीक है। आपको बता दें कि मिस्टर सुप्रानेशनल पोलैंड को पहला रनर अप घोषित किया गया था, ठीक है, और मिस्टर सुप्रानेशनल ब्राजील दूसरे रनर अप के रूप में चुने गए थे, तो ये याद रखिएगा, ठीक है, प्रथमेश मौलिगंकर। क्वेश्चन सेवेंथ है, कौन सा राज्य चार अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे वाला देश में पहला बन गया है?
तो ये बन गया दोस्तों केरल, ठीक है, ऑप्शन डी। देखिए दोस्तों 9 दिसंबर को केरल में कन्नूर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का उद्घाटन हुआ था और कन्नूर अंतर, कन्नूर हवाई अड्डा सार्वजनिक निजी साझेदारी यानी पीपीपी मॉडल पर बनाया गया है, ठीक है। और आपको बता दें कन्नूर हवाई अड्डे के चालू होने के साथ केरल चार अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डों वाला देश में पहला स्थान बन गया है, ठीक है, चार अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे, ठीक है। केरल के तीन अन्य जो अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे हैं दोस्तों, तिरुवनंतपुरम, कोच्चि और कोझिकोड में है और ये चौथा जो बन गया कन्नूर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, ठीक है। तो याद रखिएगा चार इंटरनेशनल एयरपोर्ट वाला देश में पहला राज्य केरल। क्वेश्चन एट्थ है, भारत किस तट के निकट अपना पहला अंतर्जलीय संग्रहालय पाने के लिए तैयार है? तो इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन है पुडुचेरी, ठीक है। भारत पुडुचेरी तट पर अपना पहला अंतर्जलीय संग्रहालय पाने के लिए तैयार है। आपको बता दें कि मार्च 2018 में माइनस स्वीपर आईएनएस कुड्डालोर को सेवा से हटा दिया गया था, जिससे अब संग्रहालय में बदल दिया जाएगा, ठीक है, तो ये याद रखिएगा। क्वेश्चन नाइन्थ है दोस्तों, 9 दिसंबर 2018 को अरुणाचल प्रदेश का तेईसवां जिला कौन सा बन गया है? तो ये तेईसवां जिला दोस्तों बन गया है सी योमी, ठीक है, ऑप्शन बी सी योमी, ठीक है। याद रखिएगा ये नया जिला पश्चिम बंगाल सियांग से जिले से बना है, ठीक है। तो याद रखिएगा 9 दिसंबर 2018 को सी योमी अरुणाचल प्रदेश का तेईसवां जिला बन गया है। और अरुणाचल प्रदेश की राजधानी क्या है? ईटानगर। वर्तमान सीएम है अरुणाचल प्रदेश के पेमा खांडू, ठीक है, तो ये याद रखिएगा। क्वेश्चन टेंथ दोस्तों, प्रतिवर्ष विश्व मानवाधिकार दिवस कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है 10 दिसंबर को, ठीक है, ऑप्शन डी। हर वर्ष 10 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस मनाया जाता है और 1948 में इस दिन संयुक्त राष्ट्र महासभा ने मानवाधिकारों की सार्वभौमिक घोषणा को अपनाया था, ठीक है। और इस वर्ष मानवाधिकार दिवस मानवाधिकारों की सार्वभौमिक घोषणा की सत्तरवीं वर्षगांठ है। इसका थीम क्या है दोस्तों इस वर्ष का? 2018 का विषय है stand up for human rights, ठीक है। मानवाधिकार दिवस 2018 का थीम क्या है? Stand up for human rights, ठीक है। चलिए क्वेश्चन इलेवेंथ है, of council the challenge of the Modi Jaitley economy नामक पुस्तक के लेखक कौन है? इसके लेखक हैं दोस्तों अरविंद सुब्रमण्यम, ऑप्शन डी, ठीक है। Of council the challenge of the Modi Jaitley economy नामक पुस्तक के लेखक ये इन्होंने 7 दिसंबर को मुंबई में लॉन्च किया है। पुस्तक के लेखक हैं अरविंद सुब्रमण्यम, ठीक है। और अरविंद सुब्रमण्यम एक भारतीय अर्थशास्त्री और भारत सरकार के पूर्व मुख्य आर्थिक सलाहकार हैं। यह पुस्तक 2014 से 18 तक के इसमें जो मुख्य आर्थिक सलाहकार अरविंद सुब्रमण्यम की यात्रा का वर्णन है, ठीक है, तो याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों, किसे अभ्यारण्य वन्यजीव सेवा पुरस्कार 2018 द्वारा सम्मानित किया गया है? इमरान सिद्दीकी को किया गया, ठीक है, ऑप्शन ए, ठीक है, संरक्षणवादी हैं इमरान सिद्दीकी को अभ्यारण्य वन्यजीव सेवा पुरस्कार 2018 सम्मानित किया गया है। और यह जो दोस्तों वन्यजीव संरक्षण सोसाइटी इंडिया में संरक्षण विज्ञान सहायक निदेशक है जो बाघों पर नजर रखता है।
तो याद रखिएगा, ठीक है, अभ्यारण्य वन्य जीव सेवा पुरस्कार दो अठारह द्वारा किसको सम्मानित किया गया? इमरान सिद्दीकी को। अगले दोस्तों लास्ट वीडियो का आंसर, हाल ही में किसे मुख्य आर्थिक सलाहकार के रूप में नियुक्त किया गया है? तो इसका राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन है कृष्णमूर्ति सुब्रमण्यम को, ठीक है, मुख्य आर्थिक सलाहकार के रूप में नियुक्त किया गया कृष्णमूर्ति सुब्रमण्यम को। सभी स्टूडेंट ने राइट आंसर दिया था। अब देख लेते हैं आज का सवाल क्या है। हाल ही में कोप 24 की चौबीसवीं बैठक कहाँ आयोजित की गई है? ज़्यादा से ज़्यादा लोग कमेंट करेंगे फटाफट, ऑप्शन दे रखे थे। आपने कल की करंट अफेयर्स की वीडियोस देखी तो आपको आंसर पता है, यदि नहीं देखी जस्ट यहाँ पे एंड स्क्रीन में आएगी, जरूर देख लीजिए। और डेली आप मॉर्निंग में पंद्रह मिनट का समय निकाल कर करंट अफेयर्स की वीडियो जरूर देखा करें दोस्तों, ठीक है। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ दोस्तों। आपका दिन शुभ हो, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।